हम तबाही की बात कर रहे हैं तो आइए आपको पहले ये बता दें कि आपको याद होगा अमेरिका में पिछले राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने राष्ट्रपति चुनावों में जो जो बाइडन थे उनके हाथों जो उनकी हार हुई थी उसको स्वीकार नहीं किया था और उनके समर्थकों ने अमेरिकी कांग्रेस कैपिटल हिल में जमकर हिंसा की और तबाही मचाई। वो कैपिटल हिल के अंदर घुस जाए और जमकर हंगामा किया उन्होंने। दुनिया भर में उसकी बड़ी आलोचना हुई। कुछ वैसी ही स्थिति ब्राजील में भी देखने को मिली है। ब्राजील में जब से लूला दा सिल्वा की वामपंथी सरकार सत्ता में आई है, वहां उथल-पुथल मच गई है पूरी तरीके से। वहां की जो राजधानी है ब्राजीलिया, वहां पर धुर दक्षिणपंथी नेता और पूर्व राष्ट्रपति जायर बोल्सोनारो के समर्थकों ने जमकर उत्पात मचाया हुआ है। हजारों उपद्रवियों ने वहां के राष्ट्रपति भवन, कांग्रेस यानी कि वहां की संसद, इन सब इमारतों पर, यहां तक कि वहां की सुप्रीम कोर्ट पर भी धावा बोल दिया। मानने को ही तैयार नहीं है नतीजे को कि नहीं, हम नहीं मानते। उपद्रवी मांग यह कर रहे हैं कि सेना दखल दे और लूला दा सिल्वा को सत्ता का चार्ज लेने से रोके। ऐसे हजारों उपद्रवियों को पुलिस गिरफ्तार करके जेल में डाल रही है। दरअसल पिछले साल अक्टूबर में राष्ट्रपति चुनाव में जो करारी हार हुई बोल्सोनारो की, उसके बाद उनके समर्थकों ने अभी तक इस हार को स्वीकार नहीं किया है। वहीं पर राष्ट्रपति लूला ने बोल्सोनारो पर अपने समर्थकों को हिंसा के लिए उकसाने का आरोप लगाया है। अब आप सोचिए, जो चीज अमेरिका में हुई अब वही ब्राजील में हो रही है।
ब्राजीलिया से आई हिंसा की इन तस्वीरों ने वॉशिंगटन की याद दिला दी, जब राष्ट्रपति चुनाव में हार के बाद भी हार न मानने वाले डोनाल्ड ट्रंप के समर्थकों ने कैपिटल हिल पर धावा बोल दिया था। बीती रात ब्राजील की राजधानी ब्राजीलिया में जैर बोल्सोनारो समर्थकों ने भी जमकर हिंसा की। राष्ट्रपति चुनाव में हार जाने के बाद भी दक्षिणपंथी नेता जैर बोल्सोनारो के हजारों समर्थकों ने सुप्रीम कोर्ट में घुसकर जमकर तोड़फोड़ की। इनमें से कई ब्राजील फुटबॉल टीम की जर्सी पहने हुए थे। उन्होंने कांग्रेस बिल्डिंग और राष्ट्रपति भवन में भी उपद्रव करने की कोशिश की। ये अक्टूबर में बोल्सोनारो को मिली हार अब तक पचा नहीं पाए हैं और ब्राजील की सेना से दखल देने की मांग कर रहे हैं।
Bolsonaro को मात देकर राष्ट्रपति बने लूला डी सिल्वा हमले के वक्त राजधानी में नहीं थे। साओ पाउलो से लौटने के बाद उन्होंने हिंसा से हुए नुकसान का जायजा लिया। इस हिंसा के लिए सीधे तौर पर बोल्सोनारो को जिम्मेदार ठहराया और हिंसा करने वालों को कड़ी सजा देने की बात की।
E eu queria dizer para vocês que
मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जिन लोगों ने ऐसा किया है वो पकड़े जाएंगे और उनको सजा भी दी जाएगी। वो देखेंगे कि आज़ादी का अधिकार, संवाद की आज़ादी, अभिव्यक्ति की आज़ादी सभी है, लेकिन ये भी ज़रूरी है कि लोग उन संस्थाओं का सम्मान करें जो लोकतंत्र की मजबूती के लिए बनाई गई हैं।
400 से अधिक उपद्रवियों को गिरफ्तार किया गया है। इनको भरकर लाने वाली बसों को सीज किया गया है। पूर्व राष्ट्रपति बोल्सोनारो राष्ट्रपति लूला की शपथ में शामिल हुए बगैर विदेश चले गए थे और उनके अमेरिका के फ्लोरिडा में होने की खबर है। उन्होंने ट्वीट कर इस हिंसा में अपना हाथ होने की बात से इनकार किया और हिंसा की निंदा भी की। लिखा कि शांतिपूर्ण प्रदर्शन लोकतंत्र का हिस्सा है, लेकिन सार्वजनिक इमारतों में हिंसा और तोड़फोड़ जैसा कि आज किया गया है और जो 2013 और 2017 में लेफ्ट के द्वारा किया गया था, वह निंदनीय है। मैंने अपने कार्यकाल में हमेशा संविधान का पालन किया है, कानून और लोकतंत्र की रक्षा की है। मैं ब्राजील के मौजूदा प्रमुख के द्वारा बिना सबूत मेरे ऊपर लगाए गए आरोप को खारिज करता हूं। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन और कनाडा के पीएम जस्टिन ट्रूडो समेत दुनिया के देशों ने ब्राजीलिया में हुई हिंसा की आलोचना की है। भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी ट्वीट कर लिखा है कि ब्राजीलिया में सरकारी संस्थानों के खिलाफ दंगे और तोड़फोड़ की खबरों से बहुत चिंतित हूं। लोकतांत्रिक परंपराओं का सभी को सम्मान करना चाहिए। हम ब्राजील की अथॉरिटी को अपना पूरा समर्थन देते हैं। पिछले साल 30 अक्टूबर को हुई वोटिंग में बोल्सोनारो ने राष्ट्रपति की कुर्सी गंवा दी, लेकिन वे और उनके समर्थक वोटिंग में गड़बड़ी की शिकायत कर हार मानने से इनकार करते रहे हैं। इस हिंसा के बाद बोल्सोनारो समर्थक दुनिया भर में उसी तरह विलेन बनकर उभरे हैं जैसे ट्रंप समर्थक 6 जनवरी 2020 के कैपिटल हिल हमले के बाद उभरे थे। एजेंसी रिपोर्ट के साथ उमाशंकर सिंह, NDTV India.